हेलो फ्रेंड्स, एक गुड न्यूज़ है आप सभी लोगों के लिए। आप सब लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए थे कि 8वीं पास वैकेंसी का नया वीडियो मैं लेकर के आऊँ, तो आज का जो वीडियो है वो 8th पास गवर्नमेंट जॉब का है, सरकारी नौकरी ये रहेगी। उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा परिषद के अंतर्गत जो हाई कोर्ट्स है, माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड, वहाँ पर जो है ये वैकेंसीज आई है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें योग्यता जो है सिर्फ 8वीं पास है। 8वीं पास है अगर आप, तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। ग्रुप डी के अंतर्गत ये भर्ती रहेगी। जितने भी आपके सिविल कोर्ट्स है और फैमिली कोर्ट्स है वहाँ पर ये ग्रुप डी की भर्ती आई है। तो जितने भी 8वीं पास कैंडिडेट्स हैं सरकारी जॉब का ये एप्लीकेशन फॉर्म जरूर भरिएगा। और अगर आपको कुछ भी पूछना रहता है तो कमेंट पे जाकर के आप लोग पूछ सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन हम देखेंगे कि क्या इसमें जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन से लेकर बाकी क्या डिटेल्स है जो कि मांगी गई है। सबसे पहले मैं वैकेंसीज की डिटेल्स बता देता हूँ। तो यहाँ पर जनपद का नाम दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसीज दी गई है। जैसे पहले जनपद यहाँ पर अल्मोड़ा है, उसके बाद बागेश्वर, चमोली। तो यहाँ पर जो ग्रुप डी की पोस्ट है वहाँ पर कैटेगरी वाइज सीट आपको दिख रही है, S C, S T, O B C, E W S, general, ठीक है। तो यहाँ पर जो अल्मोड़ा से है वहाँ पर 33 सीट है, बागेश्वर से 13, चमोली से 23, उसके बाद चंपावत से 10। इस तरह से आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, जनपद वाइज यहाँ पर जो है वैकेंसीज दी गई हैं। और ये सारी जो थी इसके ऊपर वाली ये आपकी जो है सिविल कोर्ट्स की थी। उसके बाद ये देखिएगा परिवार न्यायालय फैमिली कोर्ट्स में भी वैकेंसी है 8वीं पास कैंडिडेट्स के। तो आप जिस भी जगह से अप्लाई करना चाहते हैं, देहरादून, नैनीताल, उधम सिंह नगर, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 400 से भी अधिक पदों पर यह बम्पर भर्ती आई है। तो जितने भी 8वीं पास कैंडिडेट्स हैं, S C, S T, O B C, E W S, general, सब लोग इसका फॉर्म जरूर भरिएगा। और जनरल का 10% रिजर्वेशन यहाँ पे दिया जा रहा है, जो कि ई डब्ल्यू एस यानी कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो कि जनरल के हैं, अगर वो रिजर्वेशन का फॉर्म जो है बेनिफिट लेना चाहते हैं तो ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत वो फॉर्म भरिएगा। तो ये भी एक अच्छी बात है कि E W S reservation general का 10% यहाँ पे दिया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, अनिवार्य अर्हता में आप जो है उत्तराखंड के किसी भी जनपद का स्थायी निवासी आप होना चाहिए। देखिए यहाँ पर क्लियरली कहा गया है कि ये फॉर्म जो है सिर्फ उत्तराखंड के जो डोमिसाइल है, उत्तराखंड के निवासी इसका फॉर्म भर सकते हैं, बाहर के अलग स्टेट के कोई भी फॉर्म नहीं भर सकते हैं। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ 8वीं कक्षा पास है। तो उत्तराखंड के जितने भी कैंडिडेट हैं जो कि 8वीं पास है, इसका फॉर्म जरूर भरिएगा। कम से कम आपकी जो उम्र है वो 18 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम 42 ईयर्स यहाँ पर जो है एज लिमिट दी गई है। और 42 ईयर्स है तो मेरे ख्याल से जितने भी 8वीं पास है वो सब फॉर्म भर सकते हैं। इंडियन होने चाहिए आप, आपका जो शादी वगैरह है वो एक से अधिक से नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये क्लियरली कहा गया है जिनकी एक से अधिक शादी हुई है वो इसका फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आप फिजिकली फिट होने चाहिए, एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ भरना है, आपको ऑनलाइन भरना पड़ेगा। ये जो वेबसाइट है U B T R dot in, तो यहाँ पर जाकर आप ऑनलाइन जो है आवेदन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट की भी लिंक दे दूंगा, साथ ही साथ इसके अप्लाई ऑनलाइन की लिंक भी दे दूंगा। तो दोनों पर क्लिक करके जो आप पहले नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद जो है आप लोग इसका ऑनलाइन आवेदन कर दीजिएगा। तो इस पर जो सिलेक्शन होगा आपका परीक्षा के माध्यम से होगा, रिटन एग्जाम होगा। एप्लीकेशन फ़ीस देख सकते हैं, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा। जो कि विकलांग कैंडिडेट हैं उनको फ़ीस नहीं देना है, वो भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगर 8वीं पास है और आप विकलांग भी हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं। रिटन टेस्ट में आपका 100 नंबर का पेपर होगा, जिसमें क्वेश्चन का जो लेवल होगा वो 8वीं कक्षा के रहेंगे, जिसमें कि आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेंगे वो होंगे सामान्य ज्ञान, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य हिंदी, विज्ञान, गणित एवं उत्तराखंड आधारित ज्ञान के 100 क्वेश्चंस होंगे। 100 नंबर के आधार पर इस पर आपका जो है सिलेक्शन होगा। जनरल कैंडिडेट्स के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए कम से कम 50% नंबर लाने पड़ेंगे। ओबीसी, एससी, एसटी को 45% नंबर लाने पड़ेंगे मिनिमम सिलेक्शन के लिए। तो जितने भी 8वीं पास कैंडिडेट्स हैं जल्दी से इसका फॉर्म भर दीजिएगा, अच्छा मौका है। ग्रुप डी के अंतर्गत ये जो भर्ती होने वाली है इसका विज्ञापन जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर 16 अगस्त को जारी कर दिया गया है। 17 अगस्त इसके फॉर्म भरने जो है स्टार्ट हो रहे हैं। 19 सितंबर फॉर्म को भरने की लास्ट डेट है। आपका जो ऑनलाइन एग्जाम होगा वो 13 अक्टूबर 2019 को होगा। तो कुछ पूछना हो तो 8वीं पास कैंडिडेट जरूर पूछिएगा। वीडियो को आप लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी भर्ती की फ्री में जानकारी घर बैठे आपको सबसे पहले मिलती रहे।